Hello everyone, welcome you to my channel. मैं हूँ अंजू मलिक। आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं तुम्हें बताऊँगी कि हम अपने बालों को हाईलाइट कैसे कर सकते हैं। जैसे कि हम मार्केट में जाते हैं, पार्लर में जाते हैं, तो वहाँ पर बहुत बड़ा बिल बिठा देते हैं हाईलाइट करने में। तो अब मैं क्या करें, मैं क्या करूँगी, मैं ब्लीच से ही आपको हाईलाइट करके दिखाऊँगी। हम अब बीस रुपए की ब्लीच से अपने बालों को हाईलाइट कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, अपने बालों को सारों को खोलना है और अपने बालों को, मतलब जो अपने बालों को धोकर ही इसको कर सकते हैं। इसमें ये नहीं कि ऑयल लगा हो या कुछ भी, कुछ भी नहीं लगा होना चाहिए। तो सबसे पहले अपने बालों को धुल के, पूरे बाल धुले होने चाहिए इसको इस तरीके से, इस तरीके से ये देखो, इस तरीके इस तरीके से लगाना है। अब देखो इसमें हमें ये छेद करने हैं, यहाँ जहाँ जहाँ हमें लट लेनी है, जहाँ जहाँ हमें बाल लेनी है वहाँ छेद करनी है। तो इसको अगर आपके पास प्लकर है, कुछ भी है, प्लास है, तो उससे कर सकते हैं। मैं माचिस से करूंगी इसको, मैं आपको बताती हूँ किस तरीके से करनी है।
ये Olivia Bleach है। तो ये ब्लीच इसमें क्या देखो एक्टिवेटर है, स्पून है, और जो ये आ, लिखा हुआ है लेटर, इस पर लिखा हुआ होता है हमें किस तरीके से ब्लीच करनी है। अब देखो हमें बालों पे हाईलाइट करनी है तो जो एक्टिवेटर होता है हमें थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ता है, जैसे कि हमारे बाल अच्छे से हाईलाइट हो जाए। और अगर हम ब्लीच करते हैं तो हम एक्टिवेटर थोड़ा सा डालते हैं। तो इस तरीके से मैं पूरे को मिक्स कर लूँगी और फिर आगे इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर इसमें मैंने इस पॉलीथीन में ना छेद कर लिए हैं। तो मैं अब इसको किसी कांटे से या आपके पास प्लास हो या कुछ भी हो, उससे क्या अपनी थोड़ी थोड़ी बाल निकालने हैं। हमको जो जो बाल हाईलाइट करने हैं ना वही बाल निकालने हैं। तो इस तरीके से मैं ना थोड़ी सी बाल हाईलाइट करूँगी तो मैं थोड़ी सी बाल निकालूँगी। इस तरीके से आपके पास कोई भी पिन वगैरह हो उससे कर सकते हो। तो इस तरीके से मैं अपने बालों को निकालूँगी। तो ये बड़ी आसानी से निकलने हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो अगर आपको ज़्यादा कलर चाहिए तो आपको आध घंटे से ज़्यादा रखना है आपको, अगर कम चाहिए तो आध घंटे तक ही रखना है। तो मुझे थोड़ा कम चाहिए तो मैं आध घंटे तक ही रखूँगी। तो इस तरीके से देखो मैं बाल निकाल रही हूँ, ये मेरे बाल <clears throat> इस तरीके से निकल जाएंगे।
अब ये बाल मैंने निकाल लिए मुझे ये बाल हाईलाइट करनी है अपने तो मैं इस पर अपनी ब्लीच लगा लूँगी और अच्छी तरीके से लगाऊँगी। ये ब्लीच हमें जड़ में नहीं लगानी है, जड़ से क्या हमें नुकसान हो सकता है तो ये ब्लीच लगा के हमें अपने जो बालों में लगानी इस तरीके से ये ब्लीच अच्छी तरीके से लगानी है और इसको ना आ, किसी कांटे से या किसी क्लेचर से लगाना है। इस तरीके से मैं अब आध घंटे के लिए इसको छोड़ दूँगी। ये मैंने अपने बाल धो लिए हैं। इस तरीके से देखो मेरे बाल हाईलाइट हो गए हैं। अब आप देखना मतलब हम अपने घर पर भी ये हाईलाइट कर सकते हैं। जिस तरीके से जो बाल मुझे चाहिए थे, जो कलर चाहिए था मुझे वो कलर मिला है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिएगा और बताना कमेंट में कि मेरे बाल आपको कैसे लगे।